दोस्तों, अगर आप सभी का कि किसी भी बैंक में बैंक अकाउंट है, चाहे वो S B I, H D F C, I C I C या कोई अन्य बैंक भी क्यों ना होने दीजिए, आप सभी को ये वीडियो पूरा एंड तक देखना चाहिए, क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, यूज़फुल वीडियो होने वाली है। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एस बी आई के योनो एप्लीकेशन के बारे में। जैसे दोस्तों हम सभी को पता है कि एस बी आई का योनो एप्लीकेशन के माध्यम से आप बहुत सारे ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हैं और भी बहुत सारे यूटिलाइज़ कर सकते हैं बैलेंस भेजने के लिए और बैलेंस को लेने के लिए। तो अभी एस बी आई ने इस अपनी एप्लीकेशन में एक बहुत बड़ा सुधार किया है। जैसे कि हम दोस्तों सभी को पता है, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, आप अलग-अलग एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं फ़ंड ट्रांसफ़र करने के लिए। तो अभी आप सभी को इतने सारे एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है आप सभी के मोबाइल में। यहाँ पर अगर आप सभी के पास एक YONO SBI का ही एप्लीकेशन होगा तो उसके माध्यम से ही आप अपने सारे ट्रांजैक्शन पूरे कर सकते हैं। अगर आप सभी का किसी भी बैंक में अकाउंट है तो भी आप अपने एस बी आई के योनो एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं और उसके माध्यम से ही आप अपने मल्टीपल ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। सो आइए अब देख लेते हैं कि आप अपने YONO SBI application को किस तरह से डाउनलोड एंड यूटिलाइज़ कर सकते हैं। सो दोस्तों, इसके लिए आप सभी को अपने मोबाइल में एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है YONO SBI application. कुछ आप सभी को इस तरह का इंटरफेस देखने मिल जाएगा और यहाँ पर आप जैसे ही इसे डाउनलोड कर लेते हैं, डाउनलोड करने के बाद आप सभी को कुछ इस तरह से ओपन पेज हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आप सभी को दो ऑप्शन पूछ रहा है, लेट्स गो स्टार्टेड वाला, न्यू टू एसबीआई और एसबीआई existing user के लिए भी बता रहा है। अगर आप सभी के पास एग्जिस्टिंग यूज़र है तो आप ऊपर वाले क्लिक कर सकते हैं। अगर आप एक न्यू यूज़र हैं और एसबीआई के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यूज़ करना चाहते हैं तो आपको रजिस्टर्ड नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। सो, अभी हम सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप सभी के पास अगर दो सिम कार्ड है तो उसका भी आप सभी को ऑप्शन दिखा दे रहा है। आपके बैंक से जो भी सिम कार्ड कनेक्ट होगा उसके ऊपर आप सभी को क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सभी क्लिक करेंगे आप सभी के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पर वेरीफाई आप सभी को कर देना है। वेरीफाई करने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने कुछ तीन चार प्रकार के बैंक जो है हमने लॉगिन करके रखे हुए हैं, वो बैंक आ चुके हैं। सो अभी आप पूछ रहा है कि आपको किस बैंक से लॉगिन करना है, तो यहाँ पर मुझे अपने आईसीआईसीआई बैंक से लॉगिन करना है। तो यहाँ पर मैं आईसीआईसीआई बैंक को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप सभी का जो भी यूपीआई आईडी है उस यूपीआई आईडी को यहाँ पर सिंपली डाल देना है। जो भी आपने अदर बैंक अकाउंट में सेट करके रखा होगा सेम उसी यूपीआई आईडी को यहाँ पर भी आप सभी को एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप सभी को यहाँ से फॉरगेट पिन अगर आप सभी को करना है तो फॉरगेट पिन करके यहाँ पर आप सभी का जो डेबिट कार्ड होगा उसके आखिरी में जो पाँच से छः वर्ड होते हैं, नंबर होते हैं, आप सभी को यहाँ पर टाइप कर लेना है। उसके बाद आप सभी का date of month and date of year जो भी होगा उसे भी आप सभी को यहाँ पर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आप सभी को सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर अभी देखिए आ चुका है welcome to YONO SBI और यहाँ पर हमारा एसबीआई में लॉगिन हो चुका है। और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो पिन होता है एम पिन, उसको सिंपली यहाँ से आप सभी को चूज़ कर लेना है। आप अपने मन के मुताबिक कोई भी पिन को यहाँ से रख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं पिन एंटर कर देता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अभी SBI का योनो एप्लीकेशन बन के पूरी तरह से तैयार हो चुका है। और अगर आपके पास फेस आईडी वगैरह होगी या आप फिंगरप्रिंट लॉक भी रखते हैं तो भी यहाँ से आप लॉक रख सकते हैं। अभी मेरा फेस आईडी यहाँ से देखिए पूरे सक्सेसफुली हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा SBI का योनो एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है। और जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया था, ये एप्लीकेशन आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप सभी के पास SBI का कोई भी अकाउंट नहीं हुआ फिर भी आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। सो आई होप दोस्तों आप सभी को ये वीडियो देखने के बाद आप सभी ने भी अपने YONO SBI application में लॉगिन कर चुका होगा। और अगर से वीडियो आप सभी के लिए पसंद आई होगी, आप सभी के लिए थोड़ी भी हेल्पफुल होगी, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियोस के साथ, जो आप सभी के लाइफ में थोड़ी सी वैल्यू को ज़रूर ऐड करती है।